नमस्कार दोस्तों, बाइजूस गवर्मेंट एक्जाम प्रेप में आपका स्वागत है, आज की तारीख है 11 सितंबर 2020 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं दाहिंदू अकपार में आए हुए प्रमुक आलेखों और एडिटोरियल्स पे जिसके तहत हम प्रारंभिक परिक्ष दोनों से संबंधित कुछ अभ्यास प्रशनों को भी करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं, आज की जो हमारी पहली खबर है वो पेज नमबर 6 एडिटोरियल पेज से ली गई है और इसका संबंध जी एस पेपर 3 में एकॉनमी अर्थव्योस्ता से है, सबसे पहले हम इसका जीडीपी के आंकड़े यह बताते हैं कि भारत की जीडीपी जो पहली तिमाई रहा है, जो फर्स तीन महीने रहे हैं, अपरेल से जून क्वाटर, उसमें लगभख 24 प्रतिशत की गिरावट देखी गई है, ठीक है, इस गिरावट में केवल किरशी छेतरी एक मातर ऐसा छे आर्थ विवस्था को फिर से गती अगर परदान करना है, तो उसके लिए हमें किरशी छेतर की महतपूर्ण योगदान को ध्यान में रखना होगा, और इसके लिए हमें किरशी छेतर में काफी कुछ किये जाने की जरूरत है, तो यह जो आर्टिकल है, इसमें यही प्रिस्त अगर अर्थवियोस्था के छेतर में किर्शी शेतर को महत्पूर्ण भूमिका देनी है तो ऐसी बहुत सारी और भी सुधार हैं जिनको किए जाने की जरूर्श में जो सरकार है उसको अपनी प्रत्यक्ष भूमिका को निभाने की जरुवत है ठीक है तो मूल रूप से ये किर्शी छेत्र और उसमें होने वाले कुछ सुधारों के बारे में बात करता है और इसमें जो है कई सारे आंकड़े वगेरा भी दिये गए हैं जिसको आप अपने एक्जाम में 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 प्रियोग कर सकते हैं ठीक है तो चलिए शु 20% ग्रोथ देखी गई है इसमें जो किर्शी छेत्र है उसको पॉजिटिव ग्रोथ के चलते ये कहा जा रहा है कि वो आर्थिक पुनरुथान करेगा भारत में जो है एकनॉमिक रिवाइवल में एक महत्तपूर भूमी का निभाई जाएगी किर्शी छेत्र के द्वारा ले ऐसे कौन-कौन से तर्क हैं जिसके अधार पर ये कहा जा रहा है कि किर्शी छेत्र आर्थिक छेत्र में सम्रिद्धी के लिए काफी महत्तपूर है और COVID-19 में भी इसने काफी ग्रोथ की तो ऐसे कौन-कौन से तर्क हैं ऐसे कौन-कौन से आकड़े हैं जो इस अंदर में दि थारा उननिस की तुलना में, यानि पिछले साल की तुलना में, इसमें लखबक चार प्रतिशत की ग्रोथ देखी गई है, पहली बात तो यह, यानि गेहूं चावल और जो खाद्यान है, वो पिछले साल की तुलना में जादा पैदा हुए है, दूसरी बात क्या है, कि भारत म में 2020-21 में जो रभी की फसल बोई गई जो दिसंबर के महीने में जाड़ों में बोई जाती है और इसमें जो गेहूं का जो सरकारी अधिग्रेन हुआ है यानि गेहूं को जो खरीदा गया है गेहूं की जो खरीद हुई है वो पिछले साल की तुलना में 12.6 प्रितिशत जाद दूसरी बात तो यह हुई कि खाद्यान जो हमें वो हमने अधिक उगाया और दूसरी बात यह हुई कि जो रभी की फसल का जो गेहूं है उसकी खरीद काफी हुई है 12.6 प्रितिशत लगबग 13 प्रितिशत की जो है खरीद अधिक हुई है ठीक यह दोनों जो आकड़े हैं वो इस बात को बताते हैं कि किर्सी खेत में जो लचीलता है ठीक है किर्सी खेत में जो रेजिलियन्स है वो काफी अच्छा देखने को आ रहा है बावजूद इसके की COVID-19 का दौर था इसके अलावा दो हजार बीस इक्किस के काल में जो फूट ग्रेन को रेकर जो मुद्रा स्वीती है वो पिछले साल की तुलना में लग भख 9.2 प्रितिशत अधिक है ठीक है अब जो खाद्यान मुद्रा स्वीती है वो अगर जादा होगी तो ये माना जा रहा है ये लोग मान रहे हैं कि मुद्रा स्वीती इसलिए जादा हो रही है क्योंकि खाद्यान जो है आंकडे के अधार पर कई विद्वान ये तर्क दे रहे हैं कि लगतार बढ़ती मांग से व्यपार बढ़ रहा है जिसका किसानों को लाब मिल रहा है ठीक है इसका मतलग क्या हुआ कि एक तो उत्पादा नधिक हो रहा है वहीं दूसरी ओर मांग भी बढ़ रही है यानि आप खरीद की फसल की जो बुआई है ठीक है जो मांसून के काल में की जाती है ठीक मांसून के काल में जो खरीब की फसल की बुआई की गई है वो 14 प्रतिशत अधिक की गई है जिसके चलते चूंकि जादा फसल उगाई गई तो उस फसल को उगाने के लिए ज्यादा ट्रेक्ट की जो आर्थिक गतिविदी है वो लगतार बनी रही लोकडाउन के काल में भी क्योंकि ये पूरा जो काल है वो लोकडाउन का काल रहा है इसके बावजूद जो है किर्शी छेत्र में खरीव की फसल की बुआई काफी अच्छी हुई है ठीक है इसके अलावा भारत सरकार कोविद-19 से जनित मंदी से निपटने के लिए आत्म निर्भर भारत पहल के तहट एक पैकेज दिया गया 20 लाग करोड का तो उससे भी ये कहा जा रहा है कि इससे किर्शी छेत्र का और विकास होगा तो ये कुछ ऐसे आकड़े हैं जिसके अधार पर ये कहा जाता है कि अर आलोचना है वो कई पक्चों के अधार पर की गई है जिसको समझने की जरूरत है ठीक तो पहली आलोचना तो वो इस अधार पर करते हैं कि 2020-21 में जो हमने जाड़े की फसल उगाई यानि जो रवी की फसल जो हमने खरीदी ठीक है रवी की फसल का जो अधिक अधिगरण हु तो यह जरूरी नहीं है कि उसका लाब सभी को मिला हो ठीक यानि जादा खरीद हुई जादा सरकारी खरीद हुई बावजूद इसके जो है आकड़े बताते हैं कि धान के किसानों को लगभख 14% और गेहों के किसानों को लगभख 16% ही MSP का लाब मिला है ठीक है MSP क्या होता है तो MSP यानि जिसे नियूनतम समर्थन मूले कहा जाता है तो नियूनतम समर्थन मूले वह मूले है जो सरकार द्वारा प्रतेक क्रिशी सीजन के पहले ठीक है प्रतेक क्रिशी सीजन के पहले सरकार द्वारा घोशित नियूनतम मूले किया जाता है जिसमें किसी भी फसल के संदर्व में जैसे कि गेहूं हो गया या चावल हो गया इसके संदर्व में जो है एक सरकारी मूले की घोशना की जाती है और सरकार इस मूले घोशना को कहके यह सुनिश्चित करती है कि माल लिजे अगर गेहूं को एक कुंटल यह घोशना किया गया MSP कि उसको 1000 रुपए में खरीदा जाएगा minimum तो इसका मतलग क्या हुआ कि आप 1000 से कम में जो है assure नहीं हो सकते हैं इसका मतलग क्या हुआ कि आप चाहें तो सरकार को 1000 रुपए में इसको बेच सकते हैं और इससे कम में आप नहीं बेच पाएंगे इससे कम में जो है आपको घाटा नहीं होगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि सरकार ये चाहती है कि MSP के संदर्व में MSP को गोशित करके कोई भी किसान अपनी फसल को कम दाम पे बेचने के लिए मजबूर न हो जाए लेकिन आकड़े ये बताते हैं कि जो MSP का जो लाब है वो सभी लोगों को नहीं मिलता है केवल 14 प्रतिशत साड़े 13 प्रतिशत धान के किसान और मांतर 16 प्रतिशत गेहों के किसानों को ही MSP का लाब हुआ है और जादातर जो अन्ने किसान है वो अपनी फसल जो है MSP से कम दरों पर बेचने को मजबूर हुए है ठीक है अब ऐसा क्यूं हुआ तो ऐसा इसलिए हुआ है क्यूंकि जो lockdown का जो काल था उसमें जो आवागमन के जो साधन थे वो कापी सीमित हो गए थे इसके चलते जो उतपादों की जो बाजार तक पहुश थी ठीक है एसे किर्शी उतपाद है जिनकी बाजार तक पहुश ठीक है मार्केट एकसेज जो है वो कमजोर हुई है पिछले साल की तुलना में जैसे की गेहूं, जो, आलू, भिंडी, आदी की जो बाजार पहुश है वो पचास से सतर पृतिशत तक ही रही है पिछले साल की तुलना में ठीक, इसके अलावा जो रगी की फसल का जो गेहूं है उसकी बाजार पहुश मात्र 62 पृतिशत ही रही है पिछले साल की तुलना में यानि कहने का मतलब क्या हुआ कि अधिग रहन, यानि खरीदी भले ही अधिग हुई हो पिछले साल की तुलना में लेकिन इसका लाब जो है जिसके तहट MSP का जो लाब है वो बहुत कम किसानों को मिला है जिसमें 16 प्रतिशत किसान ही शामिल है ठीक है, तो पहली बात तो यह हो गई इसके अलावा, जो किसानों को लोकडाउन के चलते बजार पहुँच सीमित हुई ठीक है, जो मंडियां बंद रही इसके चलते किसानों को उनके उत्पादों का दाम सही नहीं मिला और साथी साथ जो दूद, मास और पोल्टरी का जो छेतर है उसमें भी जो उनका जो उत्पाद थे, वो बजार तक सही समय पर ना पहुच पाने के चलते खराब हो गए जिसके चलते केवल पोल्टरी छेत में ही यानि अंडे और मुर्गी के छेतर में ही 25,000 करोड की हानी हुई है, तो मार्केट पहुच भी सीमित हुई है, वहीं दूसरी ओर जो उनके उत्पाद थे वो चुकि सही समय तक नहीं पहुच पाए तो इसके चलते पोल्टरी छेतर 25,000 करोड की हानी हुई है ठीक है, इसके अलावा जो ग्रामिन छेतर में जो मुगद्रा स्फीती दर बढ़ी देखी गई है यानि जो महंगाई बढ़ी देखी गई है उसका किसानों को लाब नहीं हुआ है, क्यों नहीं हुआ है तो सीधी सी बात है जो किसानों ने जो उत्पाद अपने पैदा किये, ठीक है उसका उनको सही दाम नहीं मिला ठीक है, अब जब उनको उसका सही दाम प्राप्त नहीं हुआ, तो उनके हाथों में ज़्यादा पैसा नहीं आया, और अगर उनके हाथ में ज़्यादा पैसा नहीं आएगा, तो फिर मार्केट में जो वस्तु बिक रही है, ठीक है, मार्केट में जो किर्शी वस्तु बिक रही है, उसको खरीदने के लिए उनको जादा पैसा देना पड़ेगा इसका मतलग क्या हुआ कि खुद किर्शी उत्पाद उगाने के बावजूद मार्केट से उनको महेंगा खरीदना पड़ा रहा है ठीक है इसको आकडों से भी हम देख सकते हैं जैसे कि मार्च 15 से मार्च जून 30 के 2020 के काल में इन त गेहूं और धान के दाम जो हैं वो मार्च 23 में 23 मार्च को धान के दाम पिर्तिक उंटल लगभग 1730 थे लेकिन जून तक आते आते वो 1690 हो गए ठीक है यानि लगभग जो है 50 रुपए की इसमें गिरावट देखी गई जबकि इसके दाम बढ़ने चाहिए थे ठीक तो इस और इसकी तुलना में खाद्यानों के दाम अधिक होने के चलते किसानों को खाद्यानों पे ही अधिक खर्च करना पड़ा है तो कहने के मतलब यह हुआ कि भले ही किसानों ने अपने उत्पादों को उगाया हो भले ही उत्पादों को जो है उन्होंने अच्छे रूप में तैयार किया हो लेकिन जब उनको फायदे की बात आती है तो उसका उसका तो किसानों को उनका पूर्ण लाब नहीं प्राप्त हुआ है जिसके चलते काफी नकरात्मक इस्थिति देखने को मिलती है ठीक इसके अलावा 2020 की आउधी में खरीफ की फसल की बुवाई निश्चित रूप से अधिक हुई है जिसका एक प्रमुक कारक ये है कि लॉकडाउन के चलते जो प्रवासी हैं वो अपने गाउं में वापस आए हैं ठीक सेंटर फॉर मॉनेटरिंग इंडियान एकॉनमी के आकड़े भी ये बताते हैं कि वर्तमान काल में यानि जून और जुलाई के काल में पिछले साल की तुलना में जो खुद को कहसान कहलाने वाले व्यक्ति थे ठीक है जिन्होंने अपना उक्यूपेशन किसानी बताया वो पिछले साल की तुलना में जादा थे ठीक है लेकिन साथ ही साथ चूंकि लॉकडाउन का काल चल रहा था तो बड़ी मात्रा में लोगों के जो रोजगार हैं वो भी खतम हुए हैं और इसके चलते ग्रामीर बिरोजगारी दर बहुत तीब्रता से बढ़ी है जैसे कि अपरेल 2020 में ये 22 पृतिशत तक देखी गई और मई में ये 21 पृतिशत तक देखी गई तो इसका मतलब क्या हुआ कि अधिकरेन बहुत ह GDP में योगदान है वो लगभग 15 पृतिशत ही है और अगर इस स्थिति में अगर 4 पृतिशत ग्रोध भी होगी एगरी कल्चर की 4 पृतिशत ग्रोध भी होगी तो इसके बावजूद जो GDP में जो योगदान है संब्रिद्धी दर में वो मात 0.6 पृतिशत तक ही रहेगा ठ ठीक इसके अलावा ट्रेक्टर और फर्टिलाइजर की खरीद अधिक होने से निश्चित रूप से हम ही कह सकते हैं कि हां किसान जो है थोड़े सम्रद हुए हैं लेकिन अगर किसानों को उनके उत्पाद के दाम सही नहीं मिलेंगे अगर उनकी बजार पहुत सीमित रहेगी और अगर लगतार बेरोजगारी बढ़ती रहेगी तो जितने भी लाब प्राप्त हुए हैं पहले के वो सभी लाब जो हैं सीमित होते जाएंगे ठीक है इसके अलावा लेखक आत्म निर्भर भारत पैकेज के बारे में बात करते हैं और वो ये कहते हैं कि आत्म निर्भर करोड तक ही सीमित हैं ठीक है तो बीस लाग करोड के पैकेज में किर्शी को प्रत्यक्ष जो लाब हुआ है वो मात्र पांच हजार करोड का ही है और बाकी जितनी भी घोचनाएं घोशित की गई हैं वो पहले से ही चल रही है ठीक है जिसके लिए अलग से कोई बजटिये प हुआ है ठीक है तो यह कुछ ऐसी कम्या हैं जिनको दूर करने की जरूड एक और इसके लिए कुछ उपाए है जिनको अपनाया जा सकता है जैसे कि भारा सरकार द्वारा जो PM किसान योजना, प्रधान मंत्री, किसान, सम्मान, निधी योजना जो घोशित की गई है और इसके तहर जो वर्तमान में 6,000 रुपए की सहायता, वार्शिक सहायता दी जाती है उसको बढ़ा कर कम से कम 12,000 रुपए किये जाने की जरुवत है इसके अलावा भारा सरकार द्वारा जो ये घोशना की गई है कि MSP को उसके किर्शी उत्पाद की लागत का किर्शी उत्पादन लागत का देड़ गुना किया जाएगा ठीक है यानि 150 प्रतिशत किया जाएगा उसको जो है सभी उत्पादों पे लागू करने की जरुवत है ठीक है वरतमान में MSP जो है उस सभी पसलों पे नहीं दी जाती है इसके चलते सरकार की घोशना के बावजूद जो है इसका लाब सबको नहीं मिल पाता है ठीक इसके अलावा जो किसान के रिंड के भुकतान पर जो मोराटोरियम या छूट जो लागू की गई है उसके संदर्व में सरकार द्वारा ये कहा जा सकता है कि 2020 और 2019 की तुलना में जो रिंड लिये गए हैं उसमें ब्याज जो है वो माफ किया जा सकता है ठीक है मूलधन भले ही माफ ना किया जाए लेकिन ब्याज को माफ किया जा सकता है ठीक इसके अलावा लेखक का ये मुख्य रूप से तर्क है कि हमें प्रत्यक्ष सहायता को दिये जाने की जरूवत है अभी तक कि जितनी भी घोचनाएं हुई है वो अप्रत्यक्ष घोचनाएं हुई है जिसमें सरकार की जो भूमिका है वो सक्रिय रूप से नाद दिखाई दे के निश्क्रिय रूप से दिखाई दी है तो लेखक का ये तर्क है कि किर्शी छेत्र का अगर पुनरुथान करना है तो सरकार को वित्य सहायता और निवेज जो है पृत्यक्ष आधार पर करना चाहिए जिससे किर्शी छेत्र में सकरात्मक परिणाम हो सके। इसमें ना केवल पशुपालन चेत्र में, किर्शी छेत्र में, पोल्ट्री छेत्र में पृत्यक्ष सहायता पैकेजों की आउशकता है वहीं साथ ही साथ छोटे छोटे जो दुख दुत्पादक हैं या फिर जो मार्जिनल फार्मर्स हैं, सीमान्द किर्शक हैं उनको भी सहाय दिये जाने की जरुवत है इससे ना केवल जो डिमांड है वो create होगी बलकि जो उत्पाद है उनका मूले भी अच्छा मिलेगा और जो GDP रेट है चाहे वो overall GDP रेट हो या agricultural GDP रेट हो दोनों के दोनों जो हैं सकरात्मक रूप से आगे बढ़ेंगे ठीक है तो बहुत सारी ऐसी हैं जो COVID-19 के प्रष्ट भूमी में विशेशकर किर्शी छेत्र में किये जाने की आवशकता है ठीक चलिए अब दूसरा आर्टिकल देख लेते हैं हमारा जो दूसरा आर्टिकल है वो भी page नंबर 6 से लिया गया है और इसका संबन GS paper 2 में quality और IR से है ठीक है इसको हम कुछ प्रितिदर से है और जनसंक्या प्रितिदर का सीधा संबन सोसाल्टी से और जोगरपी से होता है ठीक है इसमें चाइना की वन एक बच्चा नीती वन चाइल्ड पॉलिसी की चर्चा की गई है जिसको 1979 में चीन के नेता डेंग जियाव पिंग द्वारा शुरू किया गया थ ठीक है तो डेंग जियाव पिंग ने 1979 में चीन में एक बच्चा नीती की घोचना की थी और पूरे दुनिया में जो है विशेशकर विकास शिल्ड देशों में इसकी काफी तारीफ भी की जाती है ठीक है हाला कि यह जो लेख है जिसको लेखक जो है योगेश गुपता जिन और कोई भी अगर विकास शिल्ड तेश अगर यह कह रहा है कि हम one child policy अपनाएंगे तो उसको चीन को जो नुकसान हुए है उनको ध्यान में रखने की जरूरत है ठीक है तो जब भी आपको one child policy के बारे में लिखना हो और उससे संबंधित अगर आपको आलोचनाएं लिखनी हो तो यह वाले आर्टिकल में जिन जिन आलोचनाओं को उठाया गया है उनको प्रस्तुत किया जा सकता है और इस दिरिश्टिकोंड से यह काफी महत्पून आर्टिकल है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं तो संदर मैंने आपको बताया कि चीन की one child policy one child policy जो है डेंग जि जनम दर है ठीक है वो घटके वर्तमान में 2017 में घटके 1.6 जन प्रति महिला हो गई है और गैर अधिकारी कांकडों के अनुसार तो यह 1.05 तक गिर गई है ठीक अगर इसकी तुलना करें अमेरिका और भारत से तो अमेरिका में यह जनम दर है 1.77 वही भारत में 2.24 ठीक है कि इसी भी जनम दर को कम से कम टोटल फर्टिलिटी रेट के समान तो होना ही चाहिए जिसमें जो माता और पिता है वो कम से कम अगली पीडी में खुद को ही रिप्लेस कर सकें इतनी तो जनम दर होनी ही चाहिए ठीक है इसी अधार पर जो टोटल फर्टिलिटी रेट होता है उ यहाँ पे सकरात्मक बृद्दीधर देखी जाती है, और अगर वो 2.1 से कम होती है, तो वो नकरात्मक बृद्दीधर देखी जाती है, और चूंकि चीन में कितनी है, 1.6, इसका मतलब चीन में 2018 से ही जनसंख्या लगतार कम हो रही है, और 21 सो तक आते आते अनुमाल लगाया जा रहा है कि यह बहुत जादा कम हो जाएगी, ठीक है, तो एक चीन तो यह कि चीन की जनसंख्या कम होई है, इसके चलते और वो नकरात्मक रूप से कम होई है, दूसरी बात क्या है कि जो जो बायसेज हैं, जो रूडिवादी जो विचारधाराय हैं, वो लगतार बनी रह ही हैं, जिसके चलते जो चीनी समाज हैं, वो जादतर जो बच्चे होते हैं, वो लड़कों को चाते हैं, इसके चलते जो जेंडर इंबैलेंस है, ठीक है, जो लेंगिक असंतुलन है, वो भी देखा जा रहा है, और यह भी जो है चीनी समाज को नकरात्मक रूप से प्रभा किया है और वो यह बताते हैं कि 2050 तक आते आते चीन को विशेश गर जनसंख्या में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा जिसमें चीन का जो व्रधता है चीन में जो व्रध हैं उनकी संख्या काफी तेरी से बढ़ने वाली है अन्य देशों की तुलना में विशेश कर य एक तिहाई हो सकते हैं ठीक है लगभग 32.6 हो सकते हैं जो 2010 में 10 ही पृतिशत हैं अगर भारत से इसकी तुलना करें तो भारत में 2010 में 5.6 पृतिशत ब्रद व्यक्ति थे और 2050 तक ये बढ़के 14 पृतिशत ही होंगे अमेरिका में 2010 में लगभग 15 पृतिशत थे और 2050 तक बढ़के ये 23 पृतिशत होंगे तो इन दोनों के तुलना में जो चीन है वो जल्दी बुड़ा होने वाला है 2050 तक और इसका एक गनकरात्मक प्रभाव ये भी देखा जा रहा है कि जो स्रंबल है जो कारे करने वक्ति 2050 तक मात्र 78.7 करोड ही रह जाएगी जो चीन जैसे बड़े देश की तुलना में काफी कम है ठीक अब जो जो वन चाइड पॉलिसी है एक बच्चा नीती है उसको चूकी 1979 से ही लगा दिया गया था तो वो समाज में इतने गहराई तक व्याप्त हो चली है कि जब 2016 में इसमे नहीं बड़ी क्यों क्योंकि जो नवीन विवाहित यूगल है ठीक है जो newly married couples है वो भी अधिक बच्चे नहीं चाहते हैं और vivid आर्थिक रीजनों आर्थिक कारकों और lifestyle कारक इसके पीछे जिम्मेदार है तो इसका मतलब क्या हुआ कि 1979 में जो आप नीती घोशित कर दिये व इसके चलते हुआ क्या है कि 2018 से ही चीन में जनसंख्या लगतार कम हो रही है हाला कि जो अधिकारी काकड़े हैं वो इसको छुपा रहे हैं ऐसा लेखक का कहना है ठीक और अगर यही जो है प्रवत्ती जारी रही जिसमें जनसंख्या प्रजन अंतर अगर 1.2 तक स्थिर हो ग जा सकती है यानि वर्तवान में जो चीन के जनसंख्या है वो 2050 तक बहुत तेरी से गिर सकती है ठीक अब अब इसके परभाव क्या क्या होँगे तो भाई सबसे बहटर परभाव तो सबसे बड़ा परभाव तो यही होगा कि 2050 तक अगर लग लगवक एक तिहाई जनसंख्या जो है वो वरद्ध हो जाएगी तो वरद्ध जनसंक्या की अधिकता की इस्तिती में जो स्वास्त पे किया जाने वाला खर्च है जो सोशल सिक्योटी पे किया जाने वाला खर्च है और जो पेंशन सुपिदाओं पे जो किया जाने वाला खर्च है वो बहुत जादा हो इसके लावा ब्रद जनसंक्या अधिक बचत कर पाने के स्थिति में चुकी नहीं होगी तो इससे जो बचत दर है वो भी कम होगी और सरकार को अर्थ विवस्ता के अलग-अलग छेत्रों जैसे विनिर्मान निर्याद आदी में राजस्व की हानी भी हो सकती है ठीक इसके अला बढ़ती है तो यह जो है अन्न विक्सित देशों के तुलना में कम ही रह जाएगी जिससे जो चीनी जो समाज है वो बहुत जादा प्रॉस्पेरस या बहुत जादा धनी समाज नहीं हो पाएगा ठीक इसके अलाबा अगर अगर जो है जवान विक्ति नहीं रहेंगे तो सै इक से देशों में मुख्य रूप से जो यूरोपियन राश्ट है जो पश्चमी यूरोपिय देश है उन पश्चमी यूरोपिय देशों में भी जो जनसंक्या बृद्धी दर है वो 2.1 यानि टोटल फर्टिलिटी रेट से कम है तो इसको वो काउंटर बैलेंस करने के है ठीक है एक घंटे में जितना काम किया जा रहा है और उसमें जितना उत्पादन हो रहा है उस उत्पादन को अगर बढ़ा दिया जाए तो इससे क्या होगा कि कम व्यक्ति काम करेंगे इसके बावजू जो है उनकी जो प्रोड़क्टिविटी है जो उनका उत्पादन है अधिक होगा, तो विक्सित देश क्या करते हैं, अपने देशों में घटी जनसंख्या से निपटने के लिए, जो टोटल फैक्टर प्रोड़क्टिविटी है, ठीक है, टी एफपी से कहा जाता है, टोटल फैक्टर प्रोड़क्टिविटी, इसको बढ़ाने की कोशिश करते ह इसका मतलब क्या हुआ कि एक घंटे में किसी वस्तू को बनाने में आप जो लागत लगा रहे हैं, इसकी तुलना में जो आपका output ratio होगा, वो आपका बहुत जादा होगा, इसके चलते आप भले ही कम लोग काम करें, कम लोग के काम करने के बावजूद जो आपका output होगा, या यह जो काम है यह चीन में काफी लंबे समय से चल रहा है, और चीन में इसमें काफी प्रगती भी की है, जैसे कि 1980 से बाहर चीन में जो TFP है, वो 5 प्रतिशत की दर से बढ़ रहा है, 1995 में यह और बढ़ा, हाला कि वर्तमान में यह कम होता जा रहा है, ठीक, इसी के चलते संसाधन विकास और कौशल, साथ ही साथ गवर्णन सुधारों और बजार सुधारों को भी जरूत है, ठीक, लेकिन 2008 के बाद से ही चीन ने किया किया है, तो प्रशाशनिक छेतर में अपने सुधारों को पढ़ावा देने की बजाए, चीन में उदारी कान को के बजाए, ला सेमीज, प्रोफेशनल, मीडिया कर्मी आदी, और चूंकि अधिकांज जो चीन की जो जनसंक्या है, जिसमें लगबख 40 प्रिटिशा जो जनसंक्या है, वो गाउं में रहती है, इसलिए बहुत आवशक है कि जब तक गाउं का विकास नहीं होगा, या गाउं की तुलना में जो शहरों में जो विकास होगा, वो समावेशी नहीं होगा, तब तक चीन में जो वन चाइल्ड पॉलिसी के जो डिजास्टरस इफेक्ट हैं, वो कम नहीं हो पाएंगे, यही कान है कि लेखा के तर्क देते हैं कि चीन में पून नियंतरन के स्थान पर प्रिशाशनिक और नौकर साही सुधारों की जरुवत है, जिसमें जो कम्यूनिस पार्टी का जो अर्थव्योस्था पर नियंतरन है, उसको रोकने की जरुवत है, इसके अलावा जो नवीन तकनीकों को अपनाया जा रहा है, 5G हो गया, या Artificial Intelligence हो गया, या Big Data Analytics हो गया, ठीक है, यह जितनी भी नई तकनीके हैं, उसमें अर्थव्योस्था, गवर्नेंट, सिक्षा, संबंदी, सुधार भी करने होंगे, क्योंकि केवल तकनीक से देश के जो विकास है, वो पूर्ण समावेशी नहीं बन पाएगा, ठीक है, तो आने वाले समय में चीन जो है, विदेशी शेत्र में पच्चा नीती के बारे में आपको ज्यान होना चाहिए, जिसके पॉइंट्स का आप प्रियोग कर सकते हैं भारत के समाज के संदर में भी, क्योंकि भारत में भी जनसंख्या बृद्दीदर को नियून करने के लिए वन चाइल्ड पॉलिसी को अपनाने की बात कई से हैं, तो इसका संदर्व हम बता देते हैं, तो संदर्व यह है कि जून के महा में एक इंडियन सेलिबरिटी सुशान सिंग राजपूर्थ की आत्महत्या के बाद भारतिये छेत्र में काफी राजनीती देखी गई है और बहुत सारे ऐसे समाज के मुद्दे सामने आये है जिसको इस आत्महत्या की प्रश्ट भूमी में देखे जाने की जरूरत है, तो इस आत्महत्या के संदर्व में कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं, इसको थोड़ा देख लेते हैं, तो हुआ क्या कि 14 जून को सुदान सिंग राजपूर्थ द्वारा, सुशान सिंग राजप जिसे कहते हैं, निजता का सम्मान ना किया जाना, जबरदस्ती पीछा किया जाना, पित्र सत्तात्मकता, महिलाओं को लेकर नकरात्मक दिर्श्टिकोन आ दी, ठीक, इसमें हुआ क्या कि सुशान सिंग राजपूर्थ को लेकर पूरी इन्वेस्टिगेशन की गई, और उन इस आत्मात्या को बढ़ावा देने का प्रयास किया है, ठीक है, जिसमें अबेट्मेंट ऑफ सुसाइड, जो आर्टिकल 309, जो सेक्शन 309 के अनुसार एक अपराध है, और इसमें 10 साल तक की सजा हो सकती है, तो सारा का सारा जो दोश है, वो रिया चक्रवर्ति पे डाले जाने का प्रयास किया जा रहा है, और इसमें मुख्य रूप से जो मीडिया की जो भूमिका है, वो काफी नकरात्मक है, जिससे मीडिया ट्राइल के नाम से जाना जाता है, यानि अन्तिम फैसला आने से पूर भी खुद दोरा, खुद मीडिया दोरा अपना निर्ने सुना जिसमें उन्होंने केवल और केवल रिया चिकुरवर्ती और सुशान सिंग राजपूत के केस पर ही अपना ध्यान के इंदिरित कर दिया है और अन्य जितनी भी समस्याइं हैं चाहे COVID-19 के केसों की समस्या हो चाहे भारत की GDP के गिरने की समस्या हो चाहे भारत-चीन-सीमा इसमें किसी भी समस्या की तरफ मीडिया ने कोई ध्यान नहीं दिया है और जो बिहार में जो चुनाव होने वाले हैं उसकी प्रश्ट भूमी में पूरे मामले का राजनीती करण करने का प्रयास किया जा रहा है ठीक है इसमें सरकारी एजंसियां जैसे की ED, प्रदवर्तन, निदेशाले, CBI, Narcotic Control Bureau इनकी नकरात्मक भूमिका भी देखी जा रही है ठीक और मीडिया ट्रायल के तहत न्यायपालिका के न्यायक निर्णे आने के बावजूद ठीक है न्यायपालिका द्वारा मामले कौंतिम रूप से निर्णे ना किये जाने के बावजूद मीडिया द्वारा रिया चक्रवर्ती को ही सभी कार्यों के लिए धोसी ठहरा दिया गया है ठीक है इसमें पूरा जो प्रकरण है उसमें TV एंकर्स की भूमिका सोशल मीडिया की काफी नकरात्मक भूमिका देखी जा रही है और भारत में जो नियाय की जो बात कही जाती है जो दिम रूप से हमें रोक लगाने की जरूरत है क्यूंकि भारती अपराधिक विधी व्योस्ता में अगर जो नियाय की जो संकल्पना है वो केवल और केवल मीडिया द्वारा या अपनी सोच के द्वारा निर्धारित की जाने लगेगी तो इससे नियाय को निस्पक्षता को और विधी के शाशन को काफी ठेस पहुचेगी तो सुशान सिंग राजपूत केस में हमें काफी सारे ऐसे नकरात्मक पहलू है जिनको भारती समाज में विध्यमानता के अधार पर दूर किये जाने की ज़रूरत है तीक है चली अगला अगला देख लेते हैं अगले की जो ह अप्रेल महा से ही लगतार चर्चा का विशय बने हुए है उसमें अभी हाल में ही 28 और 29 अगस्त को जो पैंगॉंग सो लेक छेतर में जो विवाद देखा गया उसकी प्रष्ट भूमी में अभी कुछ समय पहले रक्षा मंतरी की वारता हुई थी भारत और चीन रक्षा मंत कर दीफितरी आपस में मिले है , ताकि जो पूरा जो सीमा विवाद है उसको शानती पूर समझाया जा सके तो हुआ क्या है तो भारत चीन सीमा विवाद में जो विदेश मंतरी ऐस जय संकर है और चीन के विदेश मंतरी उन पे पांच विंदूओं पे सहमती बनी है, जिसके अधार पर वो शांती विवस्था को इस्थापित करने के प्रियास करने वाले हैं, जैसे कि पांच विंदूओं के तहट पहली चीश तो यह है, कि भारत और चीन जो भी तनाव की बात होगी, उसमें सहमती के अधार पर निर्णे लेंगे, और इसमें राजनीतिक इस तर की सहमती भी ली जाएगी, यानि तनाव को ज़्यादा ना बढ़े, ठीक है, सहमतियां तनाव का रूप ना लें, इसको बहतर करने के प्रियास किया जाएगा, राजनीतिक इस तर पर, इसके अलावा, जो मौझूदा, जो प्रियास किया जा रहा है, उसको जो है, आगे भी जारी रखे जाने की बात कही जा रही है, ठीक है, इसमें दोनों को एक दूसरे से दूरी बनाए रखने, और तनाव कम करने की बात कही जाई है, ताकि जो सीमा पे जो शांती और सोहार्ध है, वो बन सके, और इसके लिए जरूरी है कि जितने भी समझोते हुए हैं जितने भी प्रोटोकॉल्स वगेरा भारत व चीन के मद्दे हुए हैं उसको पालन किया जाए और तनाओ को बढ़ाने को लेकर कोई कारवाई ना की जाए इसमें मुख्य रूप से दोनों पक्षों द्वारा सीमा विवात को सुल ज जाने के लिए जो विशेश प्रतिनी धी की वारता और विशेश प्रतिनी धीयों का जो मेकैनिजम के विक्सित किया गया है उसको जो है महत्पून रूप से काम करने की जरूरत है ताकि कंसल्टेशन और कॉडिनेशन के द्वारा काम किया जा सके ठीक इसमें जैसे जैसे त इतने भी तनाव की स्थिति देखी गई है, उसको निवारण किया जा सके. ठीक है, इससे पहले रक्षा मंत्री की बैठक भी हुई थी, इससे ओ के प्रिष्ट भूमी में, ठीक है, संगाई सहयोग और ओर्गनाइजेशन की बैठक के साप एक्ष, और जो सेना की इस्तर पे जो बातचीत है, वो भी लगतार जारी है, जिसमें LAC पर कमांडर, LAC पर बिटिगेडियर इस्तर की बातचीत, और लेप्टिनन जनरल या कोर कमांडर इस्तर की भी कई राउंड की बातचीत हो चुकी है, ठीक है, हाला कि अगर तनाव को कम करने के दिश्टिकोंड से देखा जाए, तो इसमें काफी प्रगती नहीं हुई है, और दोनों जो पक्ष हैं, वो एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, जैसे कि चीन का यारोप है कि भारतिय सेनिकों ने अभी हाल में ही पैंगॉंग जील छेतर का जो दक्षनी छेतर है, उसमें शेन पाव पहाडी छेतर में LAC का उलंगन करते हुए उन्होंने गोलियां चलाई, वहीं दूसरे और भारत का यारोप है कि उन्तिस और तीस अगस्त को पैंगॉं जील के दक्षनी छेतर में जो चीन की सेना है, उसने यथा इस्तिती जो बनी हुई है, उसको तोड़ने का प्रयास किया और अपने पक्ष में इस्तिती को बनाने की कोशिश की, ठीक है, अब अपरेल में ही इसमें लगतार तनाव बना हुआ है, जिसमें गलवान घाटी का चेतर काफी चर्चा का विशे रहा था, और यहाँ पे 15 जून को, 15-16 जून को हिंसक जड़प में 20 भारतिय सैनिकों की भी मौत हो गई थी, तो यह जो पूरा जो तनाव है, जो अपरेल से लेकर अभी तक लगतार बना हुआ है, इसको दूर करने के लिए बहुत सारे इस्त पर 2 में पॉलिटी से है, इसमें हाल में ही भारत और जापान द्वारा एक लोजिस्तिक समझावता साइन किया गया है, लोजिक समझावते के तहत क्या है? तो भारत की सेना और जापान की सेना अगर किसी भी प्रकार का कोई करिया कलाप करेगी आपस से मिलके, चाहे वो बा पानवतावादी अंतराश्टी है, राहत अभियान हो, ठीक है, उसमें दोनों जो सेनाएं हैं, वो लोजिस्टिक एग्रिमेंट के तहत सहयोग करेंगी, इसमें होता क्या है, तो अगर माल लेजे जापान की सेना को किसी परकार के रुकने की जरूरत है, किसी परकार के विमान द्वारा सहयता की जाएगी, और इसी परकार से अगर भारत की सेना को भी समबंध में कोई सहयोग और समझोते की जरूरत होगी, तो उसमें जापान द्वारा इसे प्रवाइट किया जाएगा, ठीक है, इसको कहा गया है, रैसी प्रोकल, प्रोवीजन, सप्लाइज एंड सर प्रोक्षा है, उसकी स्थापना में भी सहयोग करेगा, ठीक है, अब इसमें भारतिये, भारत, भारतिये, पक्ष और जपान पक्ष में काफी अंडस्टेंडिंग बड़ी है, और इसमें ये भी कहा गया है, कि दोनों समय समय पर नौसैन ने अभ्यास को करेंगे, ताकि दो National School of Drama, NSD, सूचना और प्रसारन मंतराले के अधीन एक स्वायत संस्थान है, वर्तमान में इसको डीमड विश्विद्याले का दर्जा प्राप्त है, National School of Drama के विकास में अबराह मलका जी का प्रमुकिस्थान रहा है, उपरोग कतनों में से सत्य कतन की पहचान करनी है, तो National School of Drama, Ministry of Culture, संस्कृती मंतराले के अधीन एक स्वायत संस्थान है, ठीक है, सूचना प्रसारन मंतराले के तहत नहीं, तो यह गलत हो गया, इसको डीम बिश्विद्याले दर्जा प्राप्त नहीं है, पहले इसको मिला था, बाद में से वापस ले लिया गया, और NSD के विकास में तो इह हमने क्यों लिया, तो आज पेज नंबर नौ पर आज एक हबर आई है, जिसमें परेश रावल को जो है national school of drama का chairperson nuked किया गया है, ठीक है, national school of drama का chairperson nuked किया गया है, NSD जो है national school of drama नई दिलि में इस्थित स्वायत संस्थान है, इसको 1959 में संगीत नाटाक अकेडमी ठीक है, कि तत्वा धान में स्थापित किया गया था, 2005 में इसको Deemed University का दर्जा मिला, हालां कि 2011 में इसको वापस ले लिया गया, अब रहा मलका जी इसके प्रिंस्पल रहे थे, 1962 से 77 तक, इनके काल में इसका परियाब तो विकास हुआ, और National School of Drama दोरा हर साल भारत रंग बहुत साव का आयोजन किया जाता है, जो एक Annual Theater Festival है, ठीक है, वार्शिव Theater Festival है, ठीक है, वार्शिव Theater Festival है, ठीक, चली अगला कोशन देख लेते हैं, राज्य सभा के उपसभापती के संदर में निमलिखित कतनों में से सत्य कतन कतनों की पहचान करें, राज्य सभा के उपसभापती के द्वारा सदन की अध्यक्षिता राज्य सभा सभापती की अनुपस्थिती में की जाती है, राज्य सभा के उप सभापती का चुनाव, राज्य सभा के सदस्यों द्वारा ही अपने बीच में से किया जाता है, जिसमें राज्य सभा के सभापती द्वारा भी मतदान किया जाता है, तो इसमें सही उत्तर चुनना है, सत्ते कथन चुनना है, तो पहला तो कथन एकदम सही है उप सभापती जो है जब राज्यसभा के सभापती यानि भारत के उप राशपती जब वो नहीं रहते हैं वो अनुपस्थित होते हैं तो उनकी अनुपस्थिती में अध्यक्षता करते हैं हाला कि जो इनका चुनाव होता है उसमें उप राशपती जो है उनकी कोई भूमि का नहीं होती है फीक है प्रारंभ में और जो संसत सदस्य है जो राज्यesabha के सदस्य है वही जो है वोटिंग के दौररा इनका चुनाओ करते हैं ठीक है तो इसमें उत्तर क्या हो जाएगा तो दूसरा गलत है केवल एक यानि ए इसका अंसर हो जाएगा तो आज ये पेज नंबर 9 पे खबर आई है जिसमें राज्यसभा की उपसभापती का चुनाव होने वाला है और इसमें NDA और UPA दोनों ने अपने पदादिकारियों को खड़ा किया है तो राज्यसभा के भापती भी अनुपस्तित नहें तो संसद के सदस्य होते हैं वह अपने 20 एक विक्ति का चुनाव करते हैं जो अध्यक्षिक्ता करता है ठीक अगला कोश्चन देख लेते हैं पुन्नाप्रा वायलार विद्रो के संदर्व में निमलिखित करत्नों में से असत्य कथन की प्रमुक नेता थे तो असत्य कथन कौन सा है तो पहला भी गलत है और दूसरा भी गलत है ठीक है एक और दो दोनों सी आंसर होगा पुन्नाप्रा वायलार सत्यागरे 1946 ठीक है 1946-47 के दौरान केरल छेत्म ने देखा गया और केरल छेत्म में एक रियासत थी ट्रावन कोर रिय आंदोलन था और communist आंदोलन के दौरान हुआ क्या तो जो ट्रावन को रियासत के जो दीवान थे ठीक है पीम कह सकते हैं आई मिनिस्टर सीपी रामस्वामी अईयर उन्होंने जो है ये घोशित किया कि हम जो है भारत के साथ नहीं मिलेंगे और हम केरल को एक स्वतनत रूप मे या कह सकते हैं त्रावन कोर को जो है स्वतनत रूप में विक्सित करेंगे और यहां पे यूएस के मौडल के अधार पर हम इसका विकास करेंगे तो इसके पृति उत्तर में जो है केरल के कम्यूनिस्टों द्वारा त्रावन को रियासत को भारत से जोड़े जाने के लिए रांदोलन किया था जिसका नाम था पुनाब्प्रा वाइलार विद्रो ठीक है तो अभी हाल में ही ये खबर आई है जिसमें केरल में सीपी आईयम ने यह आरोप लगाया है ठीक है यह आरोप लगाया है कि पुनाप्रा वायलार सत्याग्रह में कम्यूनिस्टों की सकरात्मक भूमिका को बदनाम करने का प्रयास किया जा रहा है और कम्यूनिस्टों द्वारा भारती सोतंतरता संग्राम में काफी सकरात्मक भूमिका भी निभाई गई है जिसको ध्यान में रखे जाने की ज़रूरत है, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, मुख्य रूप से ये केरल में हुआ है, जो काफी important है, ठीक, तो 1946-47 में हुआ था ये, और ट्रावन कोर के महराजा दिवान के विरुद, इसको देखा गया था, कम्यूनिस संकट ग्रस, शेर पूँच वाले वानर, मकाक के लिए प्रिसिद्ध है, शरावती नदी इसके पास अवस्तित है, जो कावेरी नदी की प्रमुख सहायक नदी है, तो सत्य कथन बताने हैं, तो शरावती वन्ने जीव अभ्यारने, केरल में नहीं, करनाटा का एक प्रमुख वन्ने जीव अभ्यारने हैं, ठीक है, पहला तो गलत हो जाएगा, ये संकट ग्रस, शेर पूँच वाले बानर के लिए प्रिसिद्ध है, ये तो सही है, शरावती नदी इसके पाच अवस्तित है, जो करावेरी नदी की प्रमुख सहायक नदी है, तो इसका पहला कथन तो स पहले हैं, ठीक है, और एक बेहत फेमस फॉल है, एक बेहत फेमस जरना है, जो क जरना, वो जो है शरावती नदी पर ही अवस्तित है, ठीक है, तो केवल जो है, दूसरा कथन इसका सही है, और इसका आंसर हो जाएगा B, तो आज पेज नमबर आट पे ख़बर आई है, जिसम आट मैया है, शरावती वैली, शरावती घाटी, लोयन टेल मैक सैंचरी में, एक जो है, अंडरग्राउंड, underground hydrogen power project के संबंध में, जो है, कारे किया जाना है, और इसी के विरूध में, जो है, याज का दायर की गई है, इससे जो है, वहाँ को, हानी पहुंचा सकती है, जो शेर पूछ लंगूर या वानर है वो उसका प्राकरतिक अवास पश्मी घाट में है और यह तमिलनाडू केरल और करनाटक के राज्यों में देखा जाता है अगर आयूसीन रेट लिस्ट की बात करें तो इसको एंडेंजर्ड लुप्त प्राय सूची में सूची बद्र कि जाता है ठीक है और conservation station जो सनरक्षण की फ्रेटन है यानि हिस्टित्वी में है और endangered इस्तिती में इसको देखा गया है ठीक है चली अगला question देख लेते हैं नीचे दिए गए युगमों में से सही सुमेलीत युगम की पहचान करें इस्थानियन पवन बहुग्यूलिक खम्सिन, कोरिय प्रया दीब, सांताना विंड्स, दक्षनी कैलिफोनिया, हरमत्टन मедधेशिया, तो इसमें केवल सांता आना, dakषनी कैलिफोनिया सही है, ठीक है? केवल दो सही है, पहला और तीसरा गलत है, ठीक, इसको मैं इसको जो है पहले ख़वर देख लेते हैं तो कैलिफोनिया के जंगलों में जो है अभी आग लगी हुई है काफी काफी भयंकर ठीक है और इसमें जो विद्वान है उनका कहना है कि इसको बढ़ाने में जो है वो एक तो सूखे की भूमिका है वहीं दूसरी ओर बढ़ते टेंपरेचर की भूमिका है जो क्लाइमेट चेंज का प्रभाव है ठीक है इस मुख्य रूप से कैलिफोनिया के सियरा नेशनल फॉरेट्स में आग लगी हुई है साथी साथ प्लूमस नेशनल पॉरेट्स में भी आग देखी गई है ठीक तो एक मैप में देख लेते हैं त यह राए खर्मशिन उत्तरी अफरीका में इसके लाबाद सिराको नौर्धन चिनूक नॉर्वे ठीक है पॉम्पेरो ब्लिजार्ड ठीक है बुरान कारा बुरान सौदरली ब्रिक फिल्डर ठीक है बर्ग ये कुछ और है मिस्ट्रल ये फ्रांस में है ठीक है मिस्ट्रल फ् स्थानी पवने हैं, जो कभी-कभी एक्जाम में पूछ ली जाती हैं, ठीक, यह जो सान्ता अना है, यह मुख्य रूप से कैली पूनिया के छेतर में बहने वाली एक पवन है, जो इसकी गहाटी का टेंप्रेचर बढ़ा देती है, ठीक है, इस गहाटी का टेंप्रेचर जो अभी वर्तमान में देखी जा रही है, ठीक, चलिए, अब लास्टियर का एक कोशन देख लेते हैं, तो भारत के निमलिके छेतरों में से किस छेतर में शेल गैस के संसाधन पाए जाते हैं, कैमबे बेसिन, कावेरी बेसिन, कृष्णा-गुदावरी बेसिन, तो यह ती शेल गैस के संसाधन के रूप में देखे गए हैं, इसमें गुजराच छेतर में कैमबे हैं, और बाकी को तो आप इस मैप में देख सकते हैं, ठीक है, चलिए, अब एक मेंस के प्रैक्टिस कोशन देख लेते हैं, तो COVID-19 के प्रश्ट भूमी में भारती अर्थवयोस्था म के लिए किर्शी छेत्र एक प्रमुकारक है, हाला कि किर्शी छेत्र व्याप संकट के निवान की भी आउशकता है, इसमें भी सरकार को निश्क्रिय करता बने रहने के बजाए सक्रिय भागेदारी निभाई जेने की आउशकता है, किर्शी छेत्र में हालिया घटना क्रमों के संदर में आलोचनात्मक समीक्षा करें। 250 शब्द 15 वैश्विक इस्तर पर चीन की एक बच्चा नीती वन चाइल्ड पॉलिसी की प्रशंचा अनेग विकास शील राष्ट्रो द्वारक की जाती है। भारत द्वारा भी इसे अपनाए जाने के पक्ष में समर्थन दिया जा रहा है हालां कि अनेक साक्षे ये भी बताते हैं कि एक बच्चा नीती से चीन को नुकसान भी अधिक हुआ है। चीन की एक बच्चा नीती के संदर में उप्युक्त तरकों के साथ चर्चा करें। 250 शब्द 15 वैश्विक तो जो दोनों के दोनों जो हमने एडिटोरियल डि लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ आज का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद तो चलिए अब अगली क्लास में मिलते हैं तब तक के लिए बने रहिए भाई जूज गवर्नमेंट एक्जाम प्रैप पर धन्यवाद।